Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग। workshop calculation and science की अपनी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग फिफ्थ क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि आप सभी ITI 1st year वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ हैं। जैसा कि आप जान रहे हैं कि हम लोगों ने फोर क्लासेस ऑलरेडी देख लिया है, ठीक है। तो जिन लोगों, जिन स्टूडेंट्स ने अभी क्लासेस को नहीं देखा है, ठीक है, तो first second third fourth class भी अपलोड हुई है पहले, ठीक है, तो उसको आप देख लीजिए। और आज ही अपनी फिफ्थ क्लास में हम लोग कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सीरीज देखेंगे, जो कि आपके हो रहे सीबीटी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जिन स्टूडेंट्स का अभी एग्जाम नहीं हो पाया है, ठीक है, उन लोगों के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है। तो बिल्कुल भी स्किप ना करते हुए आप इसके सभी क्वेश्चंस को एज इट इज़ बिल्कुल दिमाग में सेट कर लीजिए, क्योंकि यही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कॉन्टिन्यूसली पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें आपके लिए देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 58 से आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 58 में देखिए बोला गया है which alloy steel is use to make permanent magnet, ठीक है। स्टूडेंट्स यहाँ कहा गया है आपसे कि अस्थाई चुंबक बनाने के लिए किस मिश्र धातु इस्पात का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो ध्यान से समझ लो आप पहली बात कि जो अस्थाई चुंबक होते हैं वो होते क्या हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जो परमानेंट मैग्नेट होते हैं, ठीक है, परमानेंट जो मैग्नेट होते हैं वो होते हैं जो कि बिना किसी इलेक्ट्रोमैग्नेट जिसको कहते हैं ना, जैसे बिना किसी करंट कैरिंग कंडक्टर के ही मैग्नेटाइज होते हैं ऑलरेडी। जैसे मान लिया अगर मैं बोलूँ कि ये पीस ऑफ मैग्नेट है, ये कोई एक पदार्थ है जिसको हम लोगों ने क्या नाम दे दिया है, मैग्नेट नाम दे दिया है। तो इसकी खास बात क्या होगी कि ये हर एक आयरन पार्टिकल को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो ये परमानेंट मैग्नेट होते हैं स्टूडेंट्स, वो बनाए किससे जाते हैं, ठीक है। तो बनाए जाते हैं वो किससे, वो बनाए जाते हैं स्टूडेंट्स, इसमें जो आपके चार ऑप्शन हैं उसमें जो सबसे बेहतर ऑप्शन है वो है कोबाल्ट स्टील, ठीक है। वो क्या है, कोबाल्ट स्टील, मतलब ऑप्शन डी जो है आपका वो बिल्कुल सही है। जो कोबाल्ट इस्पात होता है, कोबाल्ट स्टील होता है स्टूडेंट्स, उसका उपयोग हम लोग किस लिए करते हैं, उसका उपयोग हम लोग परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए करते हैं। परमानेंट मैग्नेट का क्या मीनिंग है, जो कि पूर्णतः चुंबक बना हो, वो अपने उस प्रॉपर्टी को, मतलब उस गुण को हमेशा के लिए परमानेंटली सेट कर सकें, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, अस्थाई चुंबक कहते हैं। तो अस्थाई चुंबक बनाने के लिए हम लोग कोबाल्ट स्टील का यूज करते हैं, ठीक है।
उसके अलावा अगर मैं ऑप्शंस की बात करूँ तो जो सिलिकॉन स्टील होता है स्टूडेंट्स, वो ट्रांसफार्मर की कोर बनाने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। इसी तरीके से <clears throat> ये दोनों जो स्टील्स हैं, ठीक है, मैग्नीज और वेनेडियम स्टील, इनका भी उपयोग हम लोग मैग्नेट बनाने के यूज़ में होता है। बट परमानेंट मैग्नेट बनाने के यूज़ में जो स्टील यूज़ होता है स्टूडेंट्स, वो हमारा क्या होता है, कोबाल्ट स्टील, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 अगर हम लोग देखें यहाँ स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन नंबर 59 में आपसे कहा गया है कि इनमें से किस कुचालक का उपयोग ओवरहेड लाइन में किया जाता है। पहली बात आप समझो कि जो ओवरहेड लाइन होती हैं, मतलब जो बड़े-बड़े पोल्स होते हैं आप देखे होंगे, ठीक है, एक पर्टिकुलर सिटी से दूसरे सिटी तक ले जाने के लिए हम लोग इन पोल्स का यूज़ करते हैं। क्या ले जाने के लिए? इलेक्ट्रिसिटी ले जाने के लिए। तो आप जानते हो कि जब हम लोग एक, एक जगह से दूसरी जगह इलेक्ट्रिसिटी ले जाते हैं तो ब्राउन कलर का, ठीक है, आपने ज़्यादातर पोल्स पे देखा होगा कि ब्राउन कलर की यहाँ पे इस तरीके से कई डिस्क लगी होती है जिस पे वायर ऐसे करके जाती है, ठीक है। तो ये जो <coughs> डिस्क होती है स्टूडेंट्स, ये जो डिस्क है इसको बेसिकली इसका नाम ही है इंसुलेटर। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? इंसुलेटर। हिंदी में भी इसको हम लोग इंसुलेटर ही बोलते हैं, या कुचालक आप कहने के लिए तो कुचालक बोलेंगे, लेकिन इसका नाम इंसुलेटर ही होता है, ठीक है। इंसुलेटर ही हिंदी में भी बोलते हैं इलेक्ट्रिकल लैंग्वेज टर्म में, ठीक है। तो स्टूडेंट ये जो है ना, ये मतलब ये तो वायर है आपकी, ये जो है ये इंसुलेटेड डिस्क हैं, ठीक है। तो ये जो इंसुलेटेड डिस्क हैं वो किसकी बनी होती हैं, तो ध्यान रखना ये <coughs> चीनी मिट्टी की होती हैं, या ये कह लीजिए एक खास प्रकार का मटेरियल जो कि चीनी मिट्टी से मिलके बना होता है, ठीक है, उसको कहते हैं हम लोग पोर्सिलियन। क्या बोलते हैं? पोर्सिलियन, ठीक है। तो ये देखिए, तो इसका भी ऑप्शन कौन सा सही है, डी ऑप्शन बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा आप जानते हो कि रबर कहाँ यूज़ किया जाता है, तो रबर स्टूडेंट्स यूज़ किया जाता है वायर के इंसुलेशन में, ठीक है। जो डोमेस्टिक घरेलू जो वायरिंग होती है उसके ऊपर जो होता है इंसुलेशन, वो रबर का हो सकता है, पीवीसी का हो सकता है, ठीक है, पीवीसी का भी हो सकता है। और माइका कहाँ यूज़ करते हैं, तो माइका यूज़ करते हैं जैसे आप की जो मोटर हो गया, जनरेटर हो गया, तो जो उसकी वाइंडिंग होती है स्टूडेंट, तो वाइंडिंग के बीच में माइका को प्लेस किया जाता है, जिससे क्या हो कि जो कंडक्टर्स के बीच में कनेक्शन मतलब कंडक्टिविटी ना मेंटेन हो, कहने का मतलब वो एक दूसरे से मेंटेन रखें गैप, ठीक है, गैप मेंटेन रखें, ठीक है। शॉर्ट सर्किटिंग वगैरह ना होने के लिए हम लोग माइका यूज़ करते हैं। अभी जब कभी इसकी क्लास होगी तो मैं बताऊंगा आपको, ठीक है, कि किस तरीके से माइका मोटर और स्टेटर मोटर और जनरेटर के अंदर वाइंडिंग्स के बीच में स्लॉट्स में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखो कि इसमें जो रबर और पीवीसी है वो वायर के इंसुलेशन में यूज़ होता है, तार के इंसुलेशन में, ठीक है। केबल्स पे भी यूज़ होता है, माइका कहाँ यूज़ होता है, मोटर जनरेटर के जो वाइंडिंग स्लॉट्स होते हैं उनमें, और पोर्सिलियन कहाँ यूज़ होता है स्टूडेंट, तो पोर्सिलियन ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में जो इंसुलेटर होते हैं जिससे इन पोल्स पे, इन, इन, इन पोल से इन वायर का कनेक्शन हट जाए, ठीक है। ये इंसुलेटर के सपोर्ट के माध्यम से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब जैसे इस तरीके से फिर वायर बढ़ेगी, फिर यहाँ इंसुलेटर, माफ़ करना ये ऊपर नहीं लगा होता है, ठीक है, वास्तव में तो ये नीचे लगा होता है इससे, ठीक है। यहाँ से यहाँ ये कनेक्ट होता है, फिर दूसरे वाले उससे कनेक्ट होगा, इस तरीके से ये जाता है। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी अगर देखें तो इसमें बोला गया है which insulating material is used for making switch, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जो स्विच बनाने के लिए जो यूज़ होता है, ठीक है, उसको हम लोग किससे बनाते हैं, तो वो चलो देख लेते हैं। पोर्सिलियन तो अभी अभी मैंने बताया कि ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन के लिए बनाते हैं, किसके लिए, ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। पीवीसी, पीवीसी वायर, वायर के इंसुलेशन के लिए खासतौर से केबल, केबल वगैरह में यूज़ किया जाता है, ठीक है, केबल के इंसुलेशन में, ठीक है, जो केबल वायर्स होती हैं उस पर इंसुलेशन के लिए पीवीसी यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसका आप फुल फॉर्म जानते हो, ठीक है, पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है। तो याद रखना इस चीज़ को, कभी-कभी इसका फुल फॉर्म भी पूछता है। और अगर देखें हम लोग बैकेलाइट की, तो स्टूडेंट्स जो स्विच होती है, जो घरों में स्विच लगी होती है, स्विच हो गया या सॉकेट हो गया, ठीक है, जो सॉकेट होता है, जो सॉकेट लगा होता है, देखिए socket three pin five pin वाले, ठीक है, इस तरीके से जो सॉकेट लगे होते हैं या फिर जो स्विच होते हैं वो किसके बने होते हैं, वो मेनली आपके बने होते हैं, वो आपके बने होते हैं किसके, बैकेलाइट के, ठीक है। तो बैकेलाइट के <clears throat> जो ये मटेरियल है बैकेलाइट, ठीक है, बैकेलाइट का मेनली बना होता है क्या, स्विच और सॉकेट वगैरह, ठीक है। एबोनाइट भी क्या होता है, एबोनाइट वगैरह जैसे पेचकस हो गया, स्क्रू ड्राइवर हो गया, उसके जो हैंडल्स होते हैं उस हम लोग किससे बनाते हैं, एबोनाइट मटेरियल से बनाते हैं। ध्यान रखना कि ये चारों मटेरियल क्या है, कुचालक प्रकार के हैं, ये सब कुचालक ही हैं, लेकिन सबका अपना अपना स्पेसिफिक यूज़ है, अलग अलग जगहों पे यूज़ किया जाता है। जैसे कि पोर्सिलियन मैंने आपको बताया ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में इंसुलेटर बनाने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग, पीवीसी केबल वायर वगैरह में यूज़ करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे बैकेलाइट स्विच और सॉकेट बनाने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग। चलो क्वेश्चन नंबर 61 देखें। क्वेश्चन नंबर 61 में कहा गया है what is the name of the property of an insulation that should break down और puncture on application of high voltage. तो ध्यान से समझो, इनका कहना है कि कोई एक इंसुलेटिंग मटेरियल है, कोई भी इंसुलेटिंग मटेरियल है, सपोज मैं इसी को मान ले रहा हूँ कि this is an insulating material, मतलब ये एक प्रकार का क्या है, कुचालक पदार्थ है, अगर ये अगर ये स्टूडेंट्स कुचालक पदार्थ है तो इस कुचालक पदार्थ के इन दोनों टर्मिनल्स पे मान लेते हैं एक टर्मिनल ये है, एक टर्मिनल ये है, इस टर्मिनल और इस टर्मिनल के बीच में हमने क्या अप्लाई कर दिया, वोल्टेज अप्लाई कर दिया। क्या अप्लाई कर दिया, वोल्टेज अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो आप जानते हो कि हम लोग वोल्टेज यहाँ अप्लाई करेंगे तो यहाँ से जो करंट फ्लो होगी उसकी वैल्यू जनरली ज़ीरो होगी। क्यों भाई? क्योंकि ये कुचालक पदार्थ है ना, तो कुचालक है इस वजह से चाहे आप जितना वोल्टेज लगाओ लेकिन ये जो धारा है वो ज़ीरो एम्पियर ही होगी। लेकिन स्टूडेंट्स एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, जब तक इस पदार्थ की कुचालक कुचालक होने की जो क्षमता है मेंटेन रहेगी तब तक तो करंट ज़ीरो फ्लो होगी। लेकिन एक समय एक वोल्टेज एक लेवल वोल्टेज बढ़ाने के बाद, कहने का मतलब जैसे जैसे आपके घर, हम अपने लोगों के घरों में कितनी वोल्ट आती है, 220 230 वोल्ट आती है, धीरे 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 इसका लेवल बढ़ा दो, 440 वोल्ट कर दो, ठीक है, फिर 1000 वोल्ट कर दो, फिर फिर तैंतीस तैंतीस किलो वोल्ट कर दो, इतना कर दो। तो हर एक कुचालक पदार्थ की एक अपनी क्षमता है जिसके ऊपर मतलब अगर हम और ज़्यादा वोल्टेज बढ़ाते चले जाएँ इसके इसके दो फेस पे, तो क्या होगा कि हो सकता है ऐसा भी हो कि इसके अंदर से क्या होने लगे, करंट फ्लो होने लगे। क्या हो जाए कि इसके अंदर से भी करंट फ्लो होना स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। तो जो इसकी झेलने की जो क्षमता है उसको हम लोग कुछ नाम देते हैं और उसका नाम है डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ। क्या बोलते हैं, परावैद्युत, ठीक है, क्या बोलते हैं, परावैद्युत बोलते हैं। तो ध्यान रखना, आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे वोल्टेज अप्लाई करने की जो मैक्सिमम वैल्यू है उसी को हम लोग डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ बोलते हैं, ठीक है। तो अगर अगर मान लेते हैं कि हम लोग यहाँ पे एक कोई मटेरियल है और वो कितना में कितना दस हज़ार वोल्ट, दस हज़ार जो वोल्ट है ये क्या है, एक सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई कितनी है, इसकी चौड़ाई एक सेंटीमीटर है स्टूडेंट्स, एक सेंटीमीटर है इसकी चौड़ाई। और ये मैक्सिमम कितना वोल्ट बर्दा, बर्दाश्त कर सकता है, एक हज़ार वोल्ट। तो जो इसकी डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो हो जाएगी एक मतलब दस हज़ार वोल्ट पर सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर के लिए एक हज़ार वोल्ट इसकी सहन क्षमता है, ठीक है। तो इसी को कहते हैं हम लोग डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ, ठीक है। समझ में आ गया? चलो अगर समझ में आ गया तो एक बार लाइक भी कर दीजिए, जिससे मुझे भी पता चल जाए कि मेरी बातें आपको अच्छे से समझ में आती हैं। चलो आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 62 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 में आपसे कहा गया है which alloy steel is used for making precious instrument. Precious instruments का मतलब है कि कीमती, एक तरीके से, है ना। देखो लिखा भी है यहाँ पे, कीमती उपकरण बनाने के लिए आप किस प्रकार के मटेरियल का यूज़ करेंगे। इसमें से जो ये है चार ऑप्शन, इन स्टील्स में किस प्रकार का मटेरियल जो है कीमती सामान बनाने के लिए यूज़ में आता है? तो आपको बता दूँ कि इनवर स्टील जो होता है वो स्पेशली इसीलिए बनाया जाता है कि इनवर स्टील जो होता है वो आपकी कीमती सामान बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं, ठीक है? समझ पा रहे हो? कीमती मीन्स अच्छे क्वालिटी के, ठीक? समझ पा रहे हो? तो इसमें कितना कुछ खास आपको बताने के लिए नहीं है। ए ऑप्शन आप जानते ही हो, ए ऑप्शन सिलिकॉन स्टील जो कि ट्रांसफार्मर कोर बनाने के लिए यूज़ होता है, वेनेडियम और मैग मैग्नीज स्टील जो है एक तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के काम में आते हैं, ठीक है? क्या बनाने के? इलेक्ट्रो मैग्नेट बनाने के काम में आते हैं, मतलब जब आप इलेक्ट्रिसिटी पास करोगे तो ये materials as a magnetic material की तरह बिहेव करेंगे। आपका आंसर इसमें कौन सा सही हो गया स्टूडेंट्स? इसमें आपका आंसर बिल्कुल सी सही हो जाएगा, सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 63 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तो क्वेश्चन नंबर 63 देखा जाए कि which steel is use for making file and cold chisel. ध्यान से समझ लो, आपने फाइल देखा होगा, फाइल देखो इसको कहते हैं हम लोग, ठीक है, ये होता है फाइल, इसमें मान लेते हैं ये हैंडल है इसकी, ठीक है। तो ये जो फाइल है, इस फाइल का ये मटेरियल और इसमें बोला गया है चीजल, चीजल मीन्स छीनी। तो छीनी, चलो मैं एक प्रकार की एक तरीके से आपको छीनी बना के दिखाता हूँ, ठीक है। ये छीनी होती है, देखो स्टूडेंट्स, ये ये छीनी होती है, ये देखो नीचे का थोड़ा पोर्शन है, इसको और अच्छे से बना लेना, ठीक है। तो ये जो है ना कट मार्क का कोई चीज़, जैसे ये आयरन या मतलब एक इस प्रकार की होती है, होती तो ये स्टील है एक तरीके से देखा जाए, लेकिन किस प्रकार की स्टील होती है तो एक तरीके से इसकी एक अंदर प्रॉपर्टी होनी चाहिए कि ये हार्ड होना चाहिए स्टूडेंट्स, तभी तो ये दूसरी चीज़ों को काट पाएगा, ठीक है। ये क्या होना चाहिए? हार्ड होना चाहिए। और हार्डनेस कैसे आती है स्टूडेंट्स? तो हार्डनेस आती है कार्बन कंटेंट की वजह से, ठीक है, कार्बन के परसेंटेज की वजह से। तो ध्यान रखना कि जैसे जितना अच्छे से हम लोग आयरन में, ठीक है, वैसे स्टील क्या होता है पहले आपको मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। स्टील जो होता है वो होता है आयरन प्लस कार्बन का कुछ परसेंटेज, मतलब मैक्सिमम लगभग एक परसेंट की मैं बात करूँ, ऐसा मत सोचना कि बहुत ज़्यादा, ठीक है, मेनली आयरन ही होता है, लेकिन कार्बन परसेंटेज के बेसिस पे स्टील की हार्डनेस डिसाइड होती है कि स्टील हार्ड है कि या जो है मुलायम है। तो हार्ड क्यों बनाते हैं? हार्ड इसलिए बनाते हैं जिससे ये और, और किसी मेटल्स को कट कर पाए, ठीक है। तो ध्यान से समझो, यहाँ जो आपका आंसर है वो स्टूडेंट्स, वो है आंसर आपका सी, ठीक है। तो सी आंसर बिल्कुल इसलिए सही है यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे सी में बोला गया है कि हाई कार्बन स्टील है। क्या है? हाई कार्बन स्टील है, ठीक है, समझ गए। चलो तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 64।
चलो। क्वेश्चन नंबर 64 में है what is termed as the quantity of matter contains in a body वस्तु में निहित पदार्थ की मात्रा को क्या कहते हैं? भाई कोई भी वस्तु है, कोई भी वस्तु है तो इसमें जो पदार्थ की मात्रा है, जो पदार्थ की मात्रा है एक्चुअल में उसी की वजह से वस्तु का क्या निर्धारण होता है? द्रव्यमान। ठीक है, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं आप? मास बोलते हैं। ठीक, और इसकी यूनिट क्या होती है स्टूडेंट, ये भी ध्यान रखो कि यूनिट होती है इसकी किलोग्राम। ठीक है, तो जो ये पदार्थ है वो उस पदार्थ, वो जो स्पेस घेर रहा है, ठीक है, जो पदार्थ जो पदार्थ में जितने न, मतलब यहाँ पे पार्टिकल्स हैं जिसकी वजह से ये पदार्थ बना है, ठीक है, तो उसकी वजह से एक गुण इस पदार्थ के पास अपने आप आ जाता है जिसका नाम ही है क्या? द्रव्यमान। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो द्रव्यमान इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 65 अगर हम लोग देखें तो देखो क्वेश्चन नंबर 65 में बोला गया है what is the force with which a body is attracted by the earth towards its center. समझो, जैसे मान लिया ये धरती माता है, इसका ये सेंटर है, यहाँ कोई बॉडी पड़ी है, ठीक है, तो कह रहे हैं कि एक बल जिसकी वजह से धरती माता इस वस्तु को अपनी ओर क्या करती हैं, खींचती हैं, कहाँ? केंद्र की ओर। तो अपनी ओर जो खींचती हैं उस उस पर एक बल लगता है, ठीक है, हालाँकि कहते हैं तो इसको गुरुत्वाकर्षण बल है, लेकिन इस वस्तु का अगर द्रव्यमान m है स्टूडेंट्स, इस वस्तु का द्रव्यमान क्या है, m के जी है, तो जो ये वस्तु है, वस्तु का जो भार होगा, ठीक है, ये द्रव्यमान है, और जो वस्तु का जो भार होगा जिसको आप बोलते हो W, ठीक है, तो वस्तु का जो W है वही आपका यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल F हो जाएगा, मतलब F बराबर W होगा, W की वैल्यू एक तरीके से m इंटू जी हो जाएगा, G का मतलब है गुरुत्व, गुरुत्वीय त्वरण, ठीक है, और ये क्या है, द्रव्यमान, वस्तु का द्रव्यमान। तो आपको कई क्वांटिटीज मैंने एक साथ बता दी, तो कंफ्यूज नहीं होना है, दिमाग में ये रखना है कि जिस, जिस बल से वस्तु को ये धरती माता, ये पृथ्वी, ठीक है, अपनी ओर खींचती हैं, उसको हम लोग कहते हैं गुरुत्व बल, और वो किसके बराबर होता है, वस्तु के भार के बराबर होता है। तो वस्तु का भार अगर हम W मान लें, ठीक है, वेट जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है, तो जो वेट है मतलब जो ये भार है वो उसका सही आंसर हो जाएगा कि उसको क्या कहते हैं हम लोग, उस बल को हम लोग भार कहते हैं। ध्यान से समझ लो, इस बल का मात्रक होता है न्यूटन, तो इसका मतलब भार का भी मात्रक क्या हो जाएगा? न्यूटन। वैसे द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है आप जानते हो? केजी। और वॉल्यूम जिसको कहते हो आयतन, इसका मात्रक क्या होता है? मीटर क्यूब या सेंटीमीटर क्यूब। और घनत्व का मात्रक होता है स्टूडेंट्स केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। चलो तो ये चीजें आपको दिमाग में रखनी है एकदम से। क्वेश्चन नंबर 66 देखा जाए तो बोला गया है what, what is called mass per unit volume of substance, ठीक है। तो मास पर यूनिट वॉल्यूम क्या होता है ये बहुत अच्छे तरीके से आपको दिमाग में रखना है। और आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जो डेंसिटी होती है, density, density is equals to होता है मास पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है। मास की यूनिट होती है केजी, इसकी यूनिट होती है मीटर क्यूब, तो जो डेंसिटी की यूनिट बनेगी वो हो जाएगी केजी पर मीटर क्यूब। अब हिंदी में बता देते हैं, डेंसिटी को हम लोग कहते हैं बच्चों घनत्व, इसको कहते हैं द्रव्यमान मास को, ठीक है, द्रव्यमान, और इसको कहते हैं आयतन, क्या कहते हैं? आयतन, ठीक है। तो, तो यूनिट जैसे ऊपर लिखी वही चीजें इसकी भी होंगी। तो ध्यान रखना है कि आपको घनत्व बराबर क्या होता है? द्रव्यमान अपॉन आयतन। तो क्या है? Mass per unit volume, mass, mass per unit volume, ठीक है। तो केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। अब सुनो, यहाँ पे अगर मैं बताऊँ आपको तो मास की यूनिट होती है केजी, भार की यूनिट होती है न्यूटन, डेंसिटी की यूनिट होती है केजी पर मीटर क्यूब और इसकी यूनिट होती है मीटर क्यूब, ठीक है। तो आपका फिलहाल यहाँ सही आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर 67 देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर 67 बोला गया है what is called the ratio between the density of substance to the density of water. कहने का मतलब ये है, जैसे मान लेते हैं कोई वस्तु है, इसका कुछ घनत्व है, इसका कुछ घनत्व है, ये वस्तु है, ठीक है, ध्यान रखना ये वस्तु है, ठीक। अगर हम इस, इस वस्तु के घनत्व को हम लोग जो भी है इसकी वैल्यू, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि क्या है, ठीक है, मान लीजिए ये वस्तु है उसका घनत्व ये है, इसका घनत्व और अनुपाते पानी का घनत्व अगर हम लोग करें तो उसको कहते क्या है, ठीक है। मतलब ये है कि वस्तु का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व, ठीक है। तो ध्यान रखना चार डिग्री सेल्सियस पे जो पानी का घनत्व होता है वो निर्धारित है, पहले से ही निर्धारित है, वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है। ध्यान रखना वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है पानी का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पे। लेकिन इस अनुपात को कहते क्या है? तो इस अनुपात को कहते हैं सापेक्ष घनत्व। क्या कहते हैं? सापेक्ष, सापेक्ष घनत्व कहते हैं, ठीक है। सापेक्ष घनत्व को इंग्लिश में क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? Specific density, specific density, ठीक है, स्पेसिफिक डेंसिटी बोलते हैं इसको हम लोग। कभी-कभी सापेक्ष घनत्व को हम लोग और एक नाम दे देते हैं विशिष्ट गुरुत्व। क्या कहते हैं? विशिष्ट गुरुत्व, ठीक है, जो कि इस, इसका आंसर भी है, देखो इसमें लिखा हुआ है विशिष्ट, विशिष्ट गुरुत्व, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। तो फिलहाल इसका जो आंसर है वो है बी। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 68। Question number 68 में बोला गया है डेंसिटी ऑफ एल्यूमिनियम बता दो कितना है, एल्यूमिनियम का घनत्व तो कितना होता है। तो याद रखना होगा आपको कि एल्यूमिनियम का घनत्व कितना होता है। तो एल्यूमिनियम का जो घनत्व है बच्चों वो होता है आपका ये आंसर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। तो ए बिल्कुल सही है, 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो ध्यान रखो इस चीज़ को कि जो डेंसिटी है किसकी, एल्यूमिनियम की, एल, ठीक है। एल्यूमिनियम की जो डेंसिटी है बच्चों, एल्यूमिनियम की जो डेंसिटी है, एल्यूमिनियम की जो डेंसिटी है वो है 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। क्वेश्चन नंबर 69 अगर हम लोग देखें तो क्वेश्चन नंबर 69 में देखो, what is the mass if the density of the body is given, है ना, and its volume is 25 centimetre. पहले बात ध्यान से समझो, इसमें पूछा क्या गया है, यदि किसी पिंड का घनत्व डी दिया गया है, घनत्व डी से रिप्रेजेंट करते हैं, 7.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब गिवन है, दिया गया है, ठीक है। और क्या दिया गया है भाई, 25 सेंटीमीटर क्यूब इसका आयतन दिया गया है, तो वी की वैल्यू है 25 सेंटीमीटर क्यूब इसका आयतन दिया है।
तो बच्चों मास क्या होगा इसका? तो आपको एक सीधा सीधा फॉर्मूला याद रखना है, डी इक्वल्स टू होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो द्रव्यमान इसका हम लोग निकालना है। तो बच्चों अगर द्रव्यमान हमें निकालना है तो v को इसको तिरछा गुणा कर दीजिए, तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि जो द्रव्यमान m है अकेले अगर इसको कर दे तो इसको मल्टीप्लाई करके इधर तो d इंटू we हो जाएगा। तो d की वैल्यू आपको क्या पहले से पता है, बिल्कुल सात दशमलव छः इसमें मालूम है आपको, सात दशमलव छः गुणे v की वैल्यू भी आपको पता है, तो v की वैल्यू है कितनी, पच्चीस, ठीक है, तो ये हो जाएगा पच्चीस। तो बच्चों मल्टीप्लाई जब हम लोग इसको करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो जो इसका आंसर आ जाएगा स्टूडेंट्स वो हो जाएगा एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे ग्राम, ठीक है। तो इस तरीके से आपका 190 ग्राम बिल्कुल सही हो जाएगा आंसर। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 70। अगर हम लोग देखें तो क्वेश्चन नंबर 70 में बोला गया है what is the specific gravity. Specific gravity means क्या होता है बताओ, विशिष्ट गुरुत्व होता है या सापेक्ष घनत्व होता है। तो स्टूडेंट जो सापेक्ष घनत्व है वो क्या होता है, वस्तु का घनत्व अपॉन पानी का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पे। तो देखो यहाँ वस्तु का घनत्व दिया गया है, कह रहा है यदि ठोस का घनत्व, यदि ठोस का घनत्व उन्नीस दशमलव पाँच है तो बताना है ठोस का विशिष्ट घनत्व कितना होगा। तो सापेक्ष घनत्व बराबर होता है जो घनत्व है तो घनत्व तो है इसका 19.5 और पानी का घनत्व भी पूछा जाए तो पानी घनत्व होता है एक। तो जो तो जो ठोस है भाई, जो ठोस का सापेक्ष जो घनत्व होगा वो 19.5 ही हो जाएगा। डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर 71 अगर देखें हम लोग तो क्वेश्चन नंबर 71 देखते हैं। What is the density R, ठीक है, मतलब डेंसिटी पूछा पूछा जा रहा है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, ऑफ एन आयरन क्यूब, मतलब एक लोहे का क्यूब है, ठीक है, घन है। If its weight 4.8 K G, weight क्या है, ये मास है, और वॉल्यूम मतलब ये है कि आपसे डेंसिटी पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है एक लोहे के घन का घनत्व तो बताना है, ठीक है, किसमें बताना है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में बताना है, तो वो तो ठीक है बता दिया जाएगा भाई। दिया क्या क्या गया है, तो इसका आयतन दिया है, आयतन दिया है 640 सेंटीमीटर क्यूब आयतन है, और जो इसका वेट है, कहने का मतलब जो इसका द्रव्यमान है बच्चों वो है 4.8 केजी, ठीक है। तो बताओ डेंसिटी कितनी होगी, तो डेंसिटी का सीधा सीधा फॉर्मूला होता है Mass upon volume 4.8, ठीक है, 4.8। वॉल्यूम की वैल्यू है 640, ठीक है, 4.8 ये, ये केजी में है, अगर इसको हम लोग ग्राम में बना लें तो ग्राम में 1000 से मल्टीप्लाई करना होगा तो ग्राम में बन जाएगा, तो ये हो जाएगा 4800 अपॉन 640, तो ये 0 से 0 कट गया, यहाँ आंसर आ, आ गया 480 अपॉन 64। तो 480 अपॉन 64 का मैं थोड़ा सा डिवाइड करता हूँ इसको, तो बताता हूँ आपको कितना आएगा। 480 डिवाइडेड बाई 64, तो ये हो जाएगा 7.5, 7.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा इसका? डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 72, जो कि आज के इस, अ, सेशन का लास्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। बोला गया what is the volume of mercury in metre cube, मतलब इसमें वी पूछा जा रहा है बच्चों आपसे, किसमें, सेंटीमीटर क्यूब में। और बोला गया है if mass of mercury is 1 K G and the density of mercury is इतना। कहने का मतलब ये है यदि, यदि पारे का जो द्रव्यमान है वो 1 किलोग्राम है, ठीक है, द्रव्यमान 1 किलोग्राम है, घनत्व तो इसका दिया ही गया है, तो पूछा गया है कि बताओ आयतन कितना होगा। तो आपको पता है कि द्रव्यमान की वैल्यू यहाँ पे 1 केजी है और जो इसका घनत्व डी है वो है 13.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। एक केजी को जरा सेंटीमीटर में बना लो, वो ग्राम में, तो हो जाएगा 1000 ग्राम, ठीक है। तो अब, अब आप वी निकालो, तो, तो सीधा सीधा आपके पास एक फॉर्मूला है D is equals to M by V, ठीक है, जिसमें आपको वी निकालना है तो वी को इधर कर दो और डी को, मतलब वी को इस साइड ले आ लो और डी को इधर ला लो, ठीक है। तो जब ऐसा आप करोगे तो हो जाएगा V is equals to M divided by D नीचे आ जाएगा, तो डी नीचे हो गया। एम की वैल्यू आपको पता है 1000 है, डी की वैल्यू आपको पता है 13.6 है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा बच्चों, आंसर आ जाएगा 13.6, ये हो जाएगा 73, ठीक है, 73.53, 73.53 सेंटीमीटर क्यूब।
ये आपका सही आंसर माना जाएगा यहाँ पे। तो ए आंसर बिल्कुल आपका सही हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मैंने इजी वे में, एकदम इजी वे में आसानी से इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कराया। कैसी लगी ये क्लास बिल्कुल बताना मत भूलना स्टूडेंट्स, और लाइक करना मत भूलना, ठीक है, क्योंकि वो वही मेरा मोटिवेशन है। आप लाइक करते हैं तो मुझे लगता है कि हाँ क्लासेस और अच्छे से बनानी चाहिए। अदरवाइज़ अगर आपका इंटरेस्ट ही नहीं होगा, आप नहीं देखोगे तो फिर मैं बनाऊंगा किसके लिए, ठीक है। तो वीडियोस बनाने का अभी त-, अभी तक का फ़िलहाल मोटिव आपके इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है। अगर आप इंटरेस्ट लेंगे, इसको शेयर करेंगे और भी स्टूडेंट्स धीरे-धीरे इसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स देखने वाले बढ़ते जाएंगे, तब मेरा भी एक इसमें लगन आएगा कि हाँ इसमें मन लगेगा कि चलो भाई बनाते हैं, स्टूडेंट्स के फ़ायदे में आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन सीरीज़ कैसी लगी बताना मत भूलना, और नेक्स्ट, अ, जो क्लास है उसमें मिलते हैं, ठीक है। चलिए तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, बाय बाय, टेक केयर।